Hello friends, welcome in next nine news. मैं हूं आपकी होस्ट चित्रा, लेकर हाजिर हूं हमारा आज का खास प्रोग्राम फ्लैशबैक बॉलीवुड, जिसमें आज हम आपको कुछ ऐसे सितारों के बारे में बताने वाले हैं जो अपनी शादी को लेकर काफी चर्चा में रहे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे अमिताभ बच्चन और जया बच्चन के बारे में। दोनों की शादी हर किसी को काफी हैरान करने वाली थी, क्योंकि अचानक ही अमिताभ बच्चन ने जया बहादुरी से शादी कर ली, जिसको लेकर वो काफी समय तक खबरों में भी रहे। लेकिन दोस्तों, दोनों की शादी के बारे में एक खास बात आपको बता दें कि काफी शानो शौकत, काफी गाजा बाजा के साथ नहीं हुई अमिताभ बच्चन की शादी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ बता दें आपको कि सिर्फ पांच लोगों की बारात गई थी जया बच्चन के घर पर। जी हाँ, माने खबरों की तो अमिताभ के पिता को मिलाकर सिर्फ पांच लोग ही जया बच्चन के घर पर गए थे और पांच लोगों की बारात लेकर अमिताभ बच्चन जया बहादुरी से शादी करने के लिए निकल पड़े थे। उनकी शादी उस समय पर काफी खबरों में रही थी। ना कोई दोस्त और ना कोई दोस्त परिवार उनकी शादी में शामिल था, बल्कि कुछ करीबी ही अमिताभ और जया की शादी में शामिल थे। इसी लिस्ट में नाम शामिल होता है एक्ट्रेस rani mukherjee और आदित्य चोपड़ा का भी। दोस्तों, पिछले कुछ समय से विरुष्का यानी विराट और अनुष्का को खबरों में रह रहे हैं इस बात को लेकर कि दोनों ने इटली में गुपचुप तरीके से एक दूसरे से शादी की। लेकिन बता दें कि इस लिस्ट में इन्हीं का नाम शामिल नहीं है, यानी rani mukherjee और आदित्य चोपड़ा भी इटली में गुपचुप तरीके से एक दूसरे से शादी रचा चुके थे। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, यानी रानी और आदित्य भी इटली में एक दूसरे से शादी कर चुके थे और दोनों की शादी की बात सामने तब आई जब सोशल मीडिया पर उनकी शादी की एक तस्वीर वायरल होने लगी। उसके बाद ही दोनों ने अपनी शादी को कबूला। तो दोस्तों, आज के इस खास प्रोग्राम में हम आपको बॉलीवुड के कुछ ऐसे ही कपल्स के बारे में बताने वाले हैं जो अपनी शादी को लेकर खबरों में रहे और उनके करीबियों के अलावा शादी में किसी भी मेहमान को नहीं देखा गया। तो चलिए बिना देर किए ही शुरुआत करते हैं इस खास प्रोग्राम की।
दोस्तों, फिल्म इंडस्ट्री में आने का सपना ना जाने कितने लोगों का सपना है, लेकिन इस सपनों की दुनिया पर जो राज करता है वो कोई और नहीं बल्कि हैं अमिताभ बच्चन, जो लोगों के दिलों के साथ साथ फिल्म इंडस्ट्री पर भी राज करते हैं। हमेशा ही अमिताभ अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर खबरों में रहे हैं। जैसा कि सब जानते हैं, जया बहादुरी से शादी करने के बाद वो काफ़ी खबरों में रहे। आज उनकी शादी के बारे में हम आपको ऐसी बात बताने वाले हैं जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, हर कोई उनकी शादी के बारे में सोच रहा होगा कि काफ़ी शाही ढंग से अमिताभ ने जया से शादी की होगी, काफ़ी शानदार माहौल रहा होगा।
लेकिन बता दें कि उनकी शादी जितने सादे ढंग से हुई है उतनी शायद ही बॉलीवुड में किसी और की रही होगी। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि अमिताभ जब जया से शादी करने के लिए गए थे तो उनके साथ पूरी बड़ी बारात नहीं थी, बल्कि बारात में थे सिर्फ पांच लोग। बिग बी की बारात में उनके पिता को मिलाकर पांच लोग ही थे। बात की जाए अगर जया की तरफ से तो बता दें कि उनकी तरफ से बहनें और कुछ करीबी ही मौजूद थे। तो इस तरह से हुई दोनों की शादी एकदम शांत माहौल में, कोई गाजा बाजा अमिताभ बच्चन की शादी में नहीं था। पिछले कुछ समय से विरुष्का यानी विराट और अनुष्का इस बात को लेकर खबरों में है कि उन्होंने गुपचुप तरीके से एक दूसरे के साथ इटली में शादी रचाई, जिससे उनके फैंस काफी नाराज भी थे। लेकिन शादी के बाद उन्होंने अपने फैंस को आखिरकार मना ही लिया। लेकिन बता दें कि इटली में गुपचुप शादी करने वाला यही कपल नहीं था। एक्ट्रेस rani mukherjee ने भी आदित्य चोपड़ा से इटली में गुपचुप शादी की थी। जी हाँ दोस्तों, सही सुन रहे हैं आप। कहा जा रहा था कि काफी समय से दोनों का अफेयर चल रहा था। फिर साल दो हज़ार चौदह में आकर इस कपल ने इटली में एक दूसरे से शादी कर ली थी। दोस्तों बता दें कि उनकी शादी की एक फोटो आने के बाद ये बात पता चल पाई कि उनकी शादी हो चुकी है। गौरतलब है कि उनकी शादी में करीबियों के अलावा कोई भी नहीं था और उनकी शादी भी गुपचुप शादियों में शामिल हो गई। कहा जाता है कि आदित्य चोपड़ा को लाइमलाइट पसंद नहीं है, इसकी वजह से उन्होंने ये कदम उठाया। बात करें अगर इसके अलावा तो बता दें कि उनकी शादी के बाद उनकी एक बेटी भी है, अदीरा। बेटी अदीरा की भी कभी भी कोई फोटो सामने नहीं आती, कभी भी उनकी बेटी की फोटो को सोशल मीडिया पर नहीं देखा जाता। आजकल जिस तरह से स्टार किड्स लगातार ही सोशल मीडिया पर छाए रहते हैं, लेकिन इस मामले में अधीरा काफी पीछे हैं, क्योंकि रानी के पति आदित्य को ये बात पसंद नहीं है कि उनकी बेटी लाइमलाइट में आए या मीडिया की नजरें अधीरा पर रहे। एक्ट्रेस प्रीति जिंटा किसी पहचान की मोहताज नहीं है। उनकी क्यूट सी स्माइल पर आज भी उनके फैंस फिदा हैं। हालांकि काफी समय से फिल्मी दुनिया से दूर हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी खबरों में रहती हैं। बता दें कि हाल ही में उनकी एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें नजर आ रही हैं प्रीति किसी मंदिर में। उनकी मंदिर की ये वीडियो काफी वायरल हो रही है सोशल मीडिया पर, जिसमें मंदिर में पूजा करते हुए नजर आई। तो साथ ही अब हर किसी के मन में ये सवाल तो उठ रहा होगा कि मंदिर की ये वीडियो आखिर कैसे वायरल हो रही है। तो बता दें उनकी ये वीडियो किसी और ने नहीं बल्कि मंदिर के पुजारी ने ही वायरल की है। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। हाल ही में प्रीति जिंटा मंदिर में भगवान के दर्शन करने के लिए जाती हैं। वहां पर उनकी ये वीडियो वायरल हो रही है जब वो मुंह छुपाकर मंदिर में दर्शन कर रही हैं, लेकिन कोई भी उनको पहचान नहीं पा रहा क्योंकि प्रीति ने अपने फेस को कवर किया है। आप भी उनकी इन तस्वीरों को देख सकते हैं।
हमेशा ही जो अपनी खूबसूरती के लिए खबरों में रही, अपने ग्लैमरस अवतार के लिए उनको हमेशा ही जाना जाता था। हम बात कर रहे हैं श्रीदेवी के बारे में। जैसा कि सब जानते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ हमेशा ही दिक्कतों में रही। उन्होंने पहले से शादीशुदा बोनी कपूर से शादी कर अपना घर बसाया था। बोनी ने पहली शादी मोना से की थी, लेकिन बाद में उनको हुआ श्रीदेवी से प्यार और अपनी पहली पत्नी मोना कपूर से दूर होने के बाद बोनी ने श्रीदेवी से शादी रचा ली। दोस्तों बता दें कि श्रीदेवी और बोनी की शादी में किसी भी बड़ी हस्ती ने हिस्सा नहीं लिया था। काफी शांत माहौल में काफी सादगी के साथ इस कपल ने शादी की, जो काफी चर्चा में भी रही थी, क्योंकि जिस समय पर श्रीदेवी की शादी हुई उस समय पर वो मां बनने वाली थी। बता दें कि बोनी से आठ साल छोटी थी श्रीदेवी। साल उन्नीस सौ छियानवे में दोनों ने शादी की, जहां पंडित और श्रीदेवी के कुछ करीबी ही मौजूद थे और दोनों हमेशा हमेशा के लिए शादी के बंधन में बंध गए। हालांकि देखा जाए तो श्रीदेवी ने आधी जिंदगी के बीच में ही बोनी कपूर का साथ छोड़ दिया। जैसा कि सब जानते हैं कि बीती ही चौबीस फरवरी को श्रीदेवी ने दुनिया को अलविदा कह दिया था, जिसके बाद से उनका सारा ही परिवार टूटा हुआ नजर आ रहा है। बोनी कपूर को उनके निधन के बाद हमेशा ही दुखी देखा गया।
वेल, दोस्तों देखा आप सभी ने हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में बॉलीवुड के कुछ उन सितारों के बारे में जो अपनी शादी को लेकर खबरों में रहे, जिनकी शादी में कोई शान और शौकत से उनकी शादी नहीं हुई और कुछ ज्यादा मेहमान शामिल नहीं हुए, बल्कि कुछ करीबियों के साथ ही शादी को संपन्न किया गया। तो बता दें इसी लिस्ट में एक और नाम शामिल होता है श्रीदेवी और बोनी कपूर का भी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि सब जानते हैं कि श्रीदेवी हमेशा ही अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर लोगों के बीच चर्चा में रही थी। तो बता दें कि बोनी कपूर से उन्होंने शादी की थी। बोनी कपूर की दूसरी पत्नी थी श्रीदेवी। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि बोनी कपूर ने पहली पत्नी मोना कपूर से दूर होने के बाद ही श्रीदेवी से शादी की। हालांकि दोनों की शादी में कोई ज्यादा मेहमान शामिल नहीं हुए, बल्कि पंडित के अलावा कुछ और गिने चुने लोगों के बीच इस शादी को पूरा किया गया। श्रीदेवी हमेशा ही अपनी शादी से लेकर अपनी फिल्मों तक हमेशा ही खबरों में रही। तो इसी लिस्ट में दूसरा नाम शामिल होता है एक्ट्रेस प्रीति जिंटा का भी। बॉलीवुड की पहली डिम्पल गर्ल कही जाने वाली एक्ट्रेस प्रीति जिंटा, जो भले ही फिल्मों से दूर हो चुकी हों, लेकिन आज भी नजर आती हैं खबरों में अपने स्टाइल को लेकर। बता दें दोस्तों कि उन्होंने भी ऐसे ही शांत माहौल में शादी की थी। उनकी शादी में उनके परिवार वालों के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था, यानी फिल्म इंडस्ट्री से, बॉलीवुड से उनका कोई भी करीबी, कोई भी दोस्त उनकी शादी में शामिल नहीं हुआ। उनकी शादी की तस्वीरें आप सोशल मीडिया पर अक्सर ही देखते होंगे।
वेल दोस्तों, हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में देखा आप सभी ने बॉलीवुड के उन कपल्स के बारे में जो अपनी शादी को लेकर काफी समय तक खबरों में रहे। उनकी शादी कोई गाजा बाजा के साथ काफी शान और शौकत के साथ ना होकर बल्कि एक शांत माहौल में की गई, जिसको लेकर वो हमेशा ही खबरों में रहे। वेल, अब इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तब तक के लिए stay tune, bye bye.
Subscribe and press the bell icon for latest update.